नमस्कार दोस्तों, हमारे यूटूब चैनल हिंदी रिचुल्स में आपका स्वागत है सरस्वती को ज्यान की देवी क्यों माना जाता है? पुराणों एवं अनिधर्म शास्त्रों में मा सरस्वती को सतो गुण का प्रतिक माना गया है इसी प्रकार विद्या एवं ग्यान को भी सतो गुण माना गया है मा सरस्वती सतो गुण की अधिष्ठात्री देवी है चुकि भगवती सरस्वती सतो गुणी है अतह सतो गुण के प्रतिक विद्या या ग्यान की देवी इन्हें ही माना गया है मा सरस्वती, विद्या, संगीत और बुद्धी की देवी मानी गई है देवी पुराण में सरस्वती को सावित्री, गायत्री, सती, लक्ष्मी और अम्विका नाम से सम्मधित किया गया है प्राचिक ग्रंतों में इन्हें वाग देवी, वाडी, शारदा, भारती, विद्या धरी, सर्व मंगला आधी नामों से अलंकरित किया गया है ये संपुन संशेयों का उच्छेद करने वाली तथा बोध स्वरोपिडी है इनकी उपासना से सब प्रकार के सिध्या प्राप होती है ये संगीत शास्त्र की भी अधिश्ठात्री देवी है ताल, स्वर, लय, राग नागनी, आधी का प्रादुरुबाव ही इनी से हुआ है साथ प्रकार के स्वरों द्वारा इनका समरण किया जाता है इसलिए ये स्वरात्मिका कहलाती है सब्त वीद स्वरों का ज्यान प्रदान करने के कारण ही इनका नाम सरस्वती है वीडा बादनी सरस्वती संगीत में वीडा बादन शरीरी यंत्र को एकदम स्थैरे प्रदान करता है इसमें शरीर का अंग अंग परस पर गूत कर समाधी अवस्था को प्राप्त हो जाता है साम संगीत के सारे वीदी विधान एक मात्र वीडा में सन नहीं थे मारकंडे पुराण में कहा गया है कि नागराज अश्वतारा और उसके भाई कामबाल ने सरस्वती से संगीत के शिक्षा प्रात की थी सरस्वती के सभी अंग श्वताब हैं जिसका तत्पर यह है कि सरस्वती सवत्य गुणी प्रतिभा स्वरूपा है इसी गुण की उपलब्धी जीवन का अभिष्ठ है कमल गतिशिल्ता का प्रतिक है या निर्पेक्ष जीवन जीने की प्रेणा देता है हाथ में पुष्टक सभी कुछ जान लेने सभी कुछ समझ लेने की सीख देती है देवी भागवत का नुसार सरस्वती को ब्रंभा विष्टु महिष द्वराप पुजा जाता है जो सरस्वती की अराधना करता है उसमें सरस्वती के वाहन हंस के नीर शीर विवेक गूर अपने आप ही आ जाते हैं माक के महीने में शुकल पक्षमी की पंचमी को बसंद पंचमी पर्वे मनाया जाता है तब संपूर्ण वीदी विदान से मा सरस्वती का पुजन करने का विदान है कवी, लेखक, संगितकार आदी सभी सरस्वती की पर्थम बंदना करते हैं उनका विश्वास है कि इससे उनके भीतर रचना की उर्जासत्ती उत्पन होती है इसके अलावा सरस्वती देवी की पुजा से रोक, शोक, चिंताय और मन का संचित विकार भी दूर हो जाता है झाल झाल